सुप्रभात बच्चों, यह पाठ कक्षा तीसरी, विषय Hindi व्याकरण, उपविषय दोहराई से लिया गया है। इस कार्य का लिखित सार आपको 30 अगस्त 2021 को भेजा जाएगा। यह आवाज़ आपकी Hindi टीचर सुमन शर्मा की है। बच्चों, आज हम Hindi व्याकरण में वर्कशीट के पाठ्यक्रम की दोहराई करेंगे। तो इसमें सबसे पहले आएगा निम्नलिखित शब्दों के विलोम शब्द लिखिए। विलोम शब्द मतलब उल्टे शब्द, ठीक है। बड़ा, तो बड़ा का विलोम क्या होगा? छोटा। अगला है प्रश्न, प्रश्न का उत्तर। फिर है नया, नया का विलोम पुराना। नेक्स्ट है मोटा, विलोम शब्द है इसका पतला। अगला शब्द है हमारा हल्का, विलोम शब्द है इसका भारी। तो ये थे हमारे विलोम शब्द। अगला प्रश्न है निम्नलिखित शब्दों के समानार्थी शब्द लिखिए। सबसे पहले है दिन, दिन का आएगा वार, क्योंकि दिन को क्या बोलते हैं? वार, दिवस। फिर है पवन, पवन को और क्या बोलते हैं? हवा, यानी कि समान अर्थ वाले शब्द। फिर है फूल, फूल को और क्या बोलते हैं? सुमन, कुसुम, पुष्प भी बोल सकते हो आप। फिर किताब, किताब को और किस नाम से बुलाते हैं? पुस्तक। फिर है बारिश, बारिश को वर्षा, बारिश का समान अर्थ है वर्षा। ये थे हमारे समान अर्थ वाले शब्द। अगला प्रश्न है अनेक शब्दों के लिए एक शब्द लिखो। जो पत्र बांटता है, क्या आएगा? डाकिया। अगला है जो किसी से नहीं डरता, नीडर। अगला, जो मिट्टी के बर्तन बनाता है, कुम्हार।
अगला, जो हमें पढ़ाते हैं, अध्यापक। फिर है, जो बगीचे की देखभाल करता है, माली। तो ये थे हमारे अनेक शब्दों के लिए एक शब्द। अगला प्रश्न है हमारा, है तथा है का प्रयोग करके खाली स्थान भरो। हाँ जी, खेल खिलौने बच्चों को प्रिय लगते हैं। मकड़ी का मुंह छोटा होता है, क्योंकि एक वचन है। सबने पीले कपड़े पहने हैं। पेड़ पर तोता बैठा है। हमारे देश में छह ऋतुएं आती हैं। बहुवचन। और एक जहाँ पे हम रिस्पेक्ट देते हैं वहाँ पे भी हम हैं का प्रयोग करते हैं। आपको याद होगा ये सब, ठीक है। अगला प्रश्न है हमारा, निम्नलिखित वाक्यों में से सर्वनाम शब्द छांट कर उन पर गोला लगाओ। तो पहला वाक्य पढ़ते हैं, आज हम सब मिलकर पिकनिक पर जाएंगे। अब इसमें कौन सा है? हम, पुरुषवाचक सर्वनाम, ठीक है। अगला सेंटेंस है, यह मोहन का विद्यालय है। तो यहाँ पे कौन सा आएगा? यह, क्योंकि निश्चयवाचक सर्वनाम, क्योंकि आपको पक्का श्योर है कि यह मोहन का विद्यालय है। अगला वाक्य है, मैं चंडीगढ़ में रहता हूँ। तो इसमें सर्वनाम है मैं। अगला, जो करेगा सो भरेगा। देखो जो और सो यानी कि संबंधवाचक सर्वनाम, इन दोनों को हम सर्कल कर देंगे, जो और सो को। मुझे आने में देर हो गई। अब इसमें कहाँ है मुझे। अगला है, तुम कौन सी कक्षा में पढ़ते हो। इसमें आएगा तुम और कौन, ठीक है, क्योंकि प्रश्नवाचक है तो ये जो प्रश्न चिन्ह है उसके लिए कौन, तो ये प्रश्नवाचक सर्वनाम। चिड़िया अपना घोंसला स्वयं बनाती है, तो यहाँ पे आ जाएगा अपना और स्वयं।
स्वयं मतलब निजवाचक सर्वनाम। ठीक है बच्चों, ये थे हमारे सर्वनाम शब्द। अगला प्रश्न है, वाक्यों को पढ़कर उनमें आए काल का नाम लिखो। यानी कि आपने वाक्य पढ़ने हैं और इसको पढ़ के बताना है कि इसमें कौन सा काल है, भूतकाल, वर्तमान काल के भविष्य काल। ठीक है, चलिए पढ़ते हैं। राधा सो रही है। सो रही मतलब अभी भी काम हो रहा है, तो क्या आ जाएगा? वर्तमान काल। क्या आ जाएगा? वर्तमान काल। अगला वाक्य है, फुटबॉल अलमारी में रखी थी, यानी कि बीते हुए समय में, तो क्या आ जाएगा? भूतकाल। दादाजी शाम को मिठाई लाएंगे, यानी कि काम जो है वो आने वाले समय में होगा, तो क्या आ जाएगा यहाँ पे? भविष्यत काल। क्या आ जाएगा? भविष्यत काल। अगला वाक्य है हमारा, रोहित पढ़ता है, यानी कि वो अभी भी पढ़ रहा है, तो क्या आ जाएगा? वर्तमान काल। अगला है, कल मैं बाजार गई थी, तो क्या आ जाएगा? भूतकाल। फिर अगला जो क्वेश्चन है हमारा वो है जो आप स्वयं करोगे, ठीक है, अनुच्छेद। मेरा स्कूल पर दस पंक्तियाँ लिखो, ये आप स्वयं करेंगे, ठीक है बच्चों। अगला प्रश्न है, गिनती ग्यारह से बीस तक अंकों तथा शब्दों में लिखो, यानी Hindi अंकों और शब्दों में। अभी देखिए ग्यारह, ठीक है, ऐसे ग्यारह, आगे आएगा बारह, बारह। अब आपने ये नोट किया, जो वन है वो ऊपर से क्लोज है और दो का मुंह खुला है, बारह। फिर आएगा तेरह, सॉरी बारह, फिर तेरह, फिर आएगा चौदह। क्या आ जाएगा? चौदह। ऐसे आप भी Hindi अंकों तथा शब्दों में लिखोगे। फिर आएगा पंद्रह। क्या आ जाएगा? पंद्रह। फिर आएगा सोलह। सोलह। अगला है हमारा सत्रह। ठीक है बच्चों? सत्रह। फिर आ जाएगा अठारह। क्या आ जाएगा? अठारह। अठारह के बाद आएगा उन्नीस। फिर आएगा बीस। तो ये थी गिनती अंकों तथा शब्दों में ग्यारह से बीस तक। आप भी ऐसे ही इसे लिखेंगे। तो आज का विषय मैं यहीं समाप्त करती हूँ। धन्यवाद।